कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh ki। तो जो आप Baat Apne Desh ki आज का मुद्दा है, वो मुद्दा है बदलाव की जरूरत। बदलाव की जरूरत यहाँ पर संस्कारों में नहीं है, नैतिकता में नहीं है, शिक्षा में नहीं है। यहाँ हम बदलाव की जरूरत कर रहे हैं राजनीतिक दलों में। वो राजनीतिक दल जो हमारे देश में तमाम सालों से काबिज रहे और बहुत पुराने हैं, पर अब उनकी स्थिति बहुत दयनीय हो चुकी है, कमजोर हो चुकी है। और ऐसे दल जिन्होंने देश में सालों राज किया है, दशकों राज किया है, पर आज उनकी स्थिति ऐसी है कि विधानसभा चुनाव होते हैं और एक या दो सीट से उनको संतुष्ट होना पड़ता है। क्यों? तो निश्चित रूप से जब मुद्दा बदलाव का है तो इन राजनीतिक दलों को अपने आचार में, अपने आधार में, अपनी व्यवस्थाओं में, अपने उसूलों में, अपने सूत्रों में और अपने नेतृत्व के साथ साथ अपने संगठन में बदलाव की जरूरत है। बदलाव की जरूरत इसलिए क्योंकि अगर आप चाहते हो कि भारतीय राजनीति में आप बने रहें और भारतीय इतिहास में शामिल हों, इसके लिए आपको परिवर्तन करने होंगे। और अगर यहाँ हम बात करें, सबसे पहले बात करते हैं देश के सबसे पुराने दल यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, यानी कि कांग्रेस पार्टी की। कांग्रेस पार्टी वो पार्टी है जिसने भारत की सरकार में यानी केंद्र सरकार में दशकों राज किया है और दशकों राज करने के समय भी कोई हिचक नहीं रही और निर्विरोध रूप से उनके लोग सत्ता में काबिज रहे और जनता के लिए काम करते रहे। और बीच में कुछ बदलाव जरूर हुआ जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में, उसके बाद फिर बड़ा परिवर्तन नहीं हो पाया और दोबारा कांग्रेस की सरकार रही 10 साल। और फिर 2014 में एक बड़ा परिवर्तन हुआ और भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनी और जो सरकार उन्नीस, 2019 में भी दोबारा काबिज हुई। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसा क्यों हुआ कि 5 साल जो जिस पार्टी ने दशकों देश पर राज किया हो, दशकों देश की सत्ता संभाली हो, वो अचानक धर्रे पे कैसे आ गई? तो यहाँ धर्रे की हम बात करेंगे तो धर्रे की भी एक कहानी पुरानी है। कहानी पुरानी इसलिए है क्योंकि धर्रा आज नहीं बना है, इसकी व्यवस्था बहुत पहले ही हो गई। पहले इसलिए हो गई क्योंकि जब पार्टी कोई बड़ा फैसला लेती है, बड़ा बदलाव करती है, तो उसको सोचना पड़ता है, आधार बनाना पड़ता है। पर यहाँ बदलाव का कोई आधार ही नहीं रखा गया।
सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम देश में चुनाव लड़ते हैं, विधानसभा चुनाव होते हैं, विधानसभा चुनावों में भी हमको अपने संगठन को मजबूत करने पर जोर दिया जाता है और साथ ही साथ जोर दिया जाता है तमाम नेतृत्व पर, साथ ही साथ जनता के मुद्दों पर। पर हम देखते हैं कि जब चुनाव आते हैं तभी पार्टियां सक्रिय होती है और जनता के लड़ती नजर आती है, पर इस बार तो वो भी नहीं हुआ। इस बार केवल और केवल महिला मुद्दों को लेकर कांग्रेस जनता के बीच गई और एक वादा किया कि हम 40% महिलाओं को सीट देंगे और महिलाओं को सीट दी, पर रिजल्ट जो परिणाम है विधानसभा चुनाव का वो सबके सामने है। श्वेत पत्र जारी किया, पेंशन स्कीम को जारी किया, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में शुरू की, पर कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि जो बदलाव थे या जो एजेंडे थे वो बहुत देर से आए। यानी जब तक उत्तर प्रदेश में जो जनमानस है, जो जनता जनार्दन है, उसके मन में एक विचार बन चुका था कि हमको इस बार वोट किसको देना है। लहर चलती है। प्रियंका गांधी ने हालांकि लहर बहुत बनाई, मेहनत बहुत की, राष्ट्रीय महासचिव है कांग्रेस पार्टी की और उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव की प्रभारी भी रही और लगातार देख रहे थे कि उन जनता के बीच उनका समर्थन भी दिख रहा था, बड़ी भीड़ उनकी रैलियों में हो रही थी। पर कहीं ना कहीं यह भी देखा जा रहा था कि अगर भीड़ हो रही है तो भीड़ वोट में तब्दील क्यों नहीं हुई, क्यों ऐसे दिक्कतें रही कि कांग्रेस पार्टी को केवल दो सीटों में संतुष्ट होना पड़ा। कांग्रेस पार्टी बड़ी पार्टी, 40% महिलाओं को सीट दी, आठ प्रतिज्ञाएं की, सुरक्षा को लेके, लैपटॉप को लेके, टैबलेट को लेके, गाड़ी को लेके और तमाम ऐसी जनसंकल्प जो जनता के लिए है, बिजली पानी को लेके, मुफ्त की राजनीति भी इसमें संवार की गई। पर जनता ने तमाम कयासों को दरकरार करते हुए, तमाम मुफ्त की राजनीति के बारों को अलग करते हुए कांग्रेस में अपना मन नहीं दिखाया और भारतीय जनता पार्टी की सैंतीस साल बाद सरकार बना दी दोबारा और एक बड़ा मिथक तोड़ दिया। तो अब देश के राजनीतिक दलों में बदलाव की जरूरत है, बदलाव बहुत आवश्यक है और साथ ही साथ अब राजनीतिक दलों को जनता के मुद्दों से रूबरू भी होना होगा, तभी आप जनता के बीच जा पाएंगे और साथ ही साथ कई बड़े फैसले भी लेने पड़ेंगे। जब तक आप बड़े फैसले नहीं लेंगे तब तक आपका काम नहीं चलने वाला है। और सबसे बड़ी बात है, पुरानी चीज़ों को भूलकर नए सिरे से आपको शुरुआत करनी होगी अगर आप चाहते हैं कि आप राजनीति बने रहे। और साथ ही साथ अगर जनता ने आपको जो भी सीटें दी हैं उसके हिसाब से आपको मजबूत विपक्ष की भूमिका लेनी है। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात, देश का कर्णधार, देश का बुद्धिजीवी वर्ग यानी युवा वर्ग को आपको मौका देना पड़ेगा और साथ ही साथ संगठन में लेके बड़े बड़े परिवर्तन भी आपको करने पड़ेंगे। और साथ ही साथ जो आपका वोट बैंक है, जो आपका आधार है, जिसके दम पे आप कहते हैं कि हाँ हम सत्ता में आएंगे, उसको भी संतुष्ट करना होगा। और सबसे बड़ी बात, हमारी जनता जनार्दन के लिए आपको आंदोलन भी करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप जनता जनार्दन के लिए आंदोलन नहीं करेंगे, जनता आपको नोटिस क्यों करेगी।
यह पार्टी का, पार्टियों का हाल इसलिए ऐसा हुआ है क्योंकि पार्टियों ने आखिरी समय में जनता के बीच गई। प्रियंका गांधी लगातार, हम कांग्रेस की बात करें, प्रियंका गांधी लगातार उत्तर प्रदेश में आ रही थी और जब हम आपको बताएं लखीमपुर का तिकुनिया कांड हुआ था, उस समय भी प्रियंका गांधी ने एक मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाई थी। वहां गई थी, सबसे पहले गई थी, जहां पर अखिलेश यादव, सतीश चंद्र मिश्रा जैसे बड़े नाम नहीं पहुंच पाए थे। उसके पहले प्रियंका गांधी लड़ भिड़ते हुए, गिरफ्तार होते हुए वहां पहुंच गई थी। पर उसके बाद फिर जो हुआ वो जनता ने देखा। जनता ने देखा जो प्रियंका गांधी लखीमपुर तिकुनिया कांड के लिए वहां गई थी, जो वहां पर लोग जो पीड़ित थे उनसे मरहम लगाने के लिए उनसे बात की थी, पर फिर इस पूरे मुद्दे का राजनीतिकरण हो गया। यानी कि भूपेश सिंह बघेल जो कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री है वो तिकुनिया जा रहे हैं, चरणजीत सिंह चन्नी जो कि उस समय पंजाब के नए नए मुख्यमंत्री बने थे वो भी जा रहे हैं। तो इन लोगों की जाने की जरूरत क्या भाई? प्रदेश तो आपका है, प्रदेश अपना प्रदेश संभालिए, पर यहां पर उनको बुलाने का क्या मतलब था? यानी जनता को भी दिखाई देने लगा कि यहां पर केवल और केवल राजनीति हो रही है। पीड़ितों को भी समझ में आने लगा कि यहां पर केवल राजनीति हो रही है और कुछ नहीं हो रहा है। अब बड़े बड़े लोगों को वहां बैठाल के जाना, बड़े बड़े लोगों को एयरपोर्ट पर लेके जाना, वहां पर पुलिस सुरक्षा से उनकी मुठभेड़ होना, उनसे बातचीत होना, उनकी गहमा गहमी भी होना, उसके बाद फिर उनको सरकार के हिसाब से उनको आश्वासन मिलना कि हाँ आप लोग पांच लोग जा सकते हैं मिलने के लिए। पर मेरी समझ में ये बाहर है कि प्रियंका गांधी से राहुल गांधी, चलो ठीक है भाई, जाहिर सी बात है बड़े नाम है कांग्रेस के, पर चरणजीत सिंह चन्नी और भूपेश सिंह बघेल जैसे लोगों का जाना क्या तर्क दिखाता है, मेरी समझ से बाहर है। क्योंकि आपका तर्क मेरी समझ से बाहर इसलिए है क्योंकि इन राज्यों के मुख्यमंत्री का वहां लेना देना क्या था? क्या वहां पर ये दिखाने गई थी कि कितने लोगों को चिंता है, राजस्थान के लोगों को चिंता है, पंजाब के लोगों को चिंता है। मैं मानता हूं कि किसान आंदोलन हुआ था, पंजाब में भी इसकी बहुत बड़ी भूमिका रही और पंजाब में भी काफ़ी मजबूती से किसान आंदोलन हुआ था, पर कहीं ना कहीं देखा जाए किसान आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी वो पंजाब से होने के बाद जब उत्तर प्रदेश में पहुंचा था तो उत्तर प्रदेश में ही इस किसान आंदोलन की जो रही मजबूत नींव रखी गई और दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर लगातार किसान आंदोलन एक साल चलता रहा। पर यहाँ पर जो व्यवस्थाएं दिखाई गई वो बड़ा गलत संदेश गया। और सबसे बड़ी बात है, आखिरी समय में आपने प्रतिज्ञाएं ली, आखिरी समय में आपने श्वेत पत्र जारी किया, आखिरी समय में आपने पेंशन स्कीम की बात की, तो तब तक जो चुनाव है वो लमसम खत्म हो चुका था। भाई उत्तर प्रदेश का चुनाव, इतनी बड़ी आबादी वाला चुनाव, 403 सीटों वाला चुनाव 6 महीने में पूरा नहीं होता, तो यहाँ पर परिवर्तन करने की बहुत जरूरत है। और साथ ही साथ जैसे समीकरण भारतीय जनता पार्टी चुनावों को लेकर बनाती है, वैसे परिवर्तन भी आपको करने पड़ेंगे, वैसे समीकरण भी आपको लगाने पड़ेंगे, वैसी व्यवस्थाएं भी आपको करनी पड़ेगी। और तमाम ऐसे युवा वर्ग रहे जो चाहते थे कि हमको टिकट दिया जाए और हमको मौका दिया संगठन में, पर बड़े-बड़े नामों के बीच उनको मौका नहीं दिया गया और जिसका खामियाजा कांग्रेस पार्टी ने भुगता इस चुनाव में। उत्तराखंड में माना जाता है कि कांग्रेस पार्टी को बहुमत मिलेगा, सरकार बनेगी, पर वहां भी मिथक टूट गया।
और सरकार नहीं बना पाए, भारतीय जनता पार्टी दोबारा सरकार बना ली। तो जो सिलसिला हुआ और जिस तरह से सबसे बड़ी बात कि पंजाब में कांग्रेस पार्टी सत्रह सीट खत्म। भाई सत्रह सीट खत्म इसलिए बोलेंगे कि आम आदमी पार्टी जो 2012 शुरू हुई और दिल्ली में सरकार बनाई, तीसरी बार सरकार बनाई केजरीवाल के नेतृत्व में, उत्तर प्रदेश में अपना संगठन मजबूत कर रहे हैं, लगातार लड़ रहे हैं, गोवा भी लड़े, मणिपुर भी लड़े, उत्तराखंड भी लड़े और पंजाब में उन्होंने सरकार बना ली संतानवे सीटों के साथ। भाई सीटों के साथ संतान सरकार कैसे बनाई कि जब भारतीय जनता पार्टी तो खैर सरकार बनाने की स्थिति में थी नहीं, वो तो शिरोमणि अकाली दल के साथ सहयोगी पार्टी थी, पर कांग्रेस पार्टी की वहां पर सरकार थी। वो सरकार जो कैप्टन अमरिंदर सिंह के नेतृत्व में चल रही थी, उसके बाद अगस्त में, सितंबर में एक अमूल चमूल परिवर्तन करते हुए अमरिंदर सिंह को इस्तीफा देना पड़ा। उसके बाद सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, उसके बाद फिर चरणजीत चन्नी, कई बड़े नामों को, कई बड़े कयासों को दरकिनार करते हुए चरणजीत चन्नी को पंजाब का मुख्यमंत्री बनाया गया। उसके बाद वो लगातार काम करते रहे, पर जब चुनाव की बारी आई तो जनता ने कांग्रेस पर भरोसा नहीं किया। जनता ने महज कुछ साल पहले, एक दशक पहले बनी हुई पार्टी, दशक भी नहीं बोलेंगे, नौ दस साल ही बोलेंगे, नौ साल बोल सकते हैं, पार्टी बनी। उसके बाद उस पार्टी ने कांग्रेस को हराते हुए, सबसे पुरानी कांग्रेस दस को राज किया देश पर, उसको हटाते हुए पंजाब में अपनी सरकार बनाई। तो यहाँ पर परिवर्तन बहुत जरूरी है, परिवर्तन पर विचार करने की आवश्यकता है। युवा वर्ग को मौका देना पड़ेगा और साथ ही साथ जो आपके पुराने अनुभवी लोग हैं उनको आप संरक्षक बना सकते हैं, उनको अनुभवी के रूप में रख सकते हैं, पर आपको यहाँ बड़े, बड़े परिवर्तन लेने पड़ेंगे, बड़े फैसले लेने पड़ेंगे। हालांकि बड़ा फैसला हुआ अभी, प्रदेश अध्यक्ष लल्लू, जो अजय कुमार लल्लू है, वो भी चुनाव हार गए और चुनाव हारने का उन्होंने इस्तीफा दे दिया। जैसा माना जाता है कि वो छोड़ेंगे और उन्होंने कुर्सी छोड़ दी। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि जब आपको सीटें ही नहीं मिली हैं, दो सीटें मात्र मिली हैं, तो आपको तब भी अपने आप में जान फूकते, उत्साह फूकते हुए भाई विपक्ष की भूमिका निभानी है। विपक्ष का आपको सीटें तो नहीं मिली, पर आपको अगर कांग्रेस पार्टी को जीवित करना है, उत्तर प्रदेश में फिर वही मुकाम हासिल करना है जो नरेंद्र तिवारी के समय था, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी और परिवर्तन करने पड़ेंगे संगठन में। आपको नए सिरे से शुरुआत करनी होगी, संगठन बनाना होगा, परिवर्तन करने पड़ेंगे, कई बड़े चेहरों की छुट्टी करनी पड़ेगी, कई नए चेहरे जो ऊर्जा और उत्साह से परिपूर्ण उनको जोड़ना होगा। और सबसे बड़ी बात है कि चुनाव की तैयारी यानी 2027 की तैयारी आपको अभी से करनी होगी, जैसे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार करती है, एक चुनाव जीतते हुए दूसरे चुनाव की तैयारी वहां पर शुरू हो जाती है संगठन में। सबसे अच्छा जो प्लस पॉइंट वो है भारतीय जनता पार्टी के साथ। तो कांग्रेस पार्टी को यहाँ बड़े परिवर्तन और केवल चुनाव के समय सक्रियता अगर आप होंगे तो जो हाल 2022 में हुआ है वह हाल आगे भी होगा।
इसलिए आपको सक्रियता आज से दिखानी होगी और सक्रियता दिखाने के लिए आपको कुछ परिवर्तन करने पड़ेंगे, जो परिवर्तन बहुत जरूरी है आपकी पार्टी को, जो जो वो पार्टी जिसने दस को राज किया है देश में। तो ये बात रही कांग्रेस की। अब बात करते हैं समाजवादी पार्टी की। 111 सीटें मिली और गठबंधन मिला के 125 सीटें। भाई जनता ने आपको सीटें दी है, सीट इसलिए दी है कि जनता ने कुछ भरोसा आपको दिखाया है। हालांकि जिस उम्मीद की कोशिश की जा रही थी कि समाजवादी पार्टी तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए सत्ता में आएगी, पर यहां पर कहीं ना कहीं वो परिणाम हासिल नहीं हुए जिनकी उम्मीद की जा रही थी। और जब एग्जिट पोल आए थे तो तमाम समाजवादी पार्टी के ने, जो नेता थे वो कहते आ रहे थे कि कार्यकर्ता भ्रमित ना हो, हमारी सरकार बन रही है, और एग्जिट पोल को पूरी तरह से झुटला दिया था। पर उन्हीं एग्जिट पोल पर बाद में मोहर लगी और भारतीय जनता पार्टी ने सैंतीस साल पुराना मथक तोड़ते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दूसरे कार्यकाल की शुरुआत करा दी। और जाहिर तौर पर बताया जा रहा था कि ऐसा मुख्यमंत्री जो लगातार दूसरी बार बना है, योगी आदित्यनाथ ने काम किया, बेहतर काम किया, परिकल्पनाएं बनाई और जैसे कि उन्होंने अब दोबारा का, दूसरा कार्यकाल शुरू किया है, उसी कार्यकाल में शुरुआत में उन्होंने सौ दिन के एजेंडे, छह महीने का एजेंडा और एक साल का एजेंडे के हिसाब से काम कर रहे हैं और जिसकी आधारशिला रखी जा चुकी है। पर यहाँ पर मुख्य विपक्ष के रूप में जो समाजवादी पार्टी है उसके लिए क्या हम देख रहे हैं कि कोरोना की भी चौथी लहर आ रही है और साथ ही साथ महंगाई जो जिस तरह से लगातार बढ़ रही है, उस महंगाई में हम देख रहे हैं कि कहीं भी कांग्रेस ने तो प्रदर्शन कर दिया, पर कहीं भी समाजवादी पार्टी प्रदर्शन करते नजर नहीं आ रही है। अगर जनता के मुद्दों को लिए आप सड़कों पर नहीं जाएंगे, केवल ट्वीट के माध्यम से राजनीति करेंगे, तो जनता आपको वही परिणाम देगी तो 2022 में जनता ने दिए। अगर जनता के बीच आप जाएंगे, जनता के लिए आंदोलन करेंगे, जनता के लिए प्रदर्शन करेंगे, जनता के लिए लड़ेंगे, जनता के लिए लाठी खाएंगे, ये वही युग है जब मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने एक नए युग की शुरुआत की थी और जो संघर्ष, जो मेहनत उन्होंने की थी, वो उस मेहनत का नतीजा है कि आज समाजवादी पार्टी आज भी 111 सीटें लेकर मैदान में है। पिछली बार 2017 में सैंतालीस सीटें आई थी, पर इस बार जनता ने उनको मौका दिया और 111 सीटें दी, उनके उनके गठबंधन को 125 सीटें दी हैं, जिसमें सुभाषपा जैसे बड़े दल शामिल हैं। पर यहाँ पर जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव, हमने देखा पूरे चुनाव में, पूरा चुनाव उन्होंने अपने ऊपर लड़ा, पूरा चुनाव में वो संघर्ष करते रहे, पूरे चुनाव में सारे विपक्ष के जवाबों का जो जवाब है, सवालों का जवाब है, जवाबों का जवाब है, वो केवल अखिलेश यादव देते नजर आए। यानी उनके पास नेता और नहीं थे जो जवाब देते नजर आए। उन्होंने पूरे चुनाव की कमान स्वयं ही संभाल रखी थी। और मैं कतई इसको, इस आंकड़े को जो जीत कर आए हैं कम नहीं कहूंगा, क्योंकि एक व्यक्ति जब अकेले लड़ता है और अगर 111 सीटें लेके आता है तब भी वो बेहतर ही मानेंगे। पर हार हार होती है और सत्ता में वापसी नहीं हो पाई, वो भी एक सत्य है और सत्य कड़वा होता है। और सत्य फिलहाल यही है कि अखिलेश यादव अभी भी पूर्व मुख्यमंत्री हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, जो अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत कर चुके हैं। तो यहाँ पर उनको भी परिवर्तन की जरूरत है कि अब समय आ गया है कि ट्वीट की राजनीति बंद हो, अब समय आ गया है कि जनता के बीच जाना है, अब समय आ गया है कि आपको कुछ बड़े फैसले लेने होंगे, अब समय आ गया है कि बड़े परिवर्तन करने होंगे, अब समय आ गया है कि युवा वर्ग को आगे लाना होगा, अब समय आ गया है कि संगठन, जो आपका संगठन का ढांचा है उसको दुरुस्त करना होगा, लोगों को जानना होगा, लोगों को समझना होगा, एक वैचारिक नीति बनानी होगी। जो समाजवादी पार्टी का ये आधार था उस आधार को देखना होगा और साथ ही साथ हमको लहर के हिसाब से चलना होगा। लहर के हिसाब से ऐसे कि जहां सब जा रहे हैं हमको उसी लहर को पकड़ना होगा। और केवल केवल अगर ये मान के चलते हैं कि केवल एम बाई फैक्टर के सहारे आप सत्ता में आ सकते हैं, तो ये सोचना अब सही नहीं है, क्योंकि अब देश का चुनाव उत्तर प्रदेश का वो नहीं रह गया है कि आप 27% और 22% सीटों लेके आप सत्ता की कुर्सी पे काबिज हो गए। अब चुनाव आ गया है कि अगर आपको सत्ता की कुर्सी बैठना है तो आपको 40% से ज़्यादा वोट बैंक मजबूत करना होगा और इसके लिए एम बाई फैक्टर पर्याप्त नहीं है। इसी तमाम फैक्टरों को ध्यान रखते हुए अब राजनीति वर्ग के हिसाब से करनी होगी। सभी वर्ग का वोट अगर आपको मिलेगा तभी आप सत्ता की कुर्सी पर दोबारा काबिज हो पाएंगे। और अखिलेश यादव को, जो कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनको समझना पड़ेगा कि अब उनको सब वर्गों की जरूरत है। केवल यादव मुसलमान वर्ग के सहारे उत्तर प्रदेश में राजनीति संभव नहीं है और इस चुनाव में स्पष्ट हो चुका है। जैसा कि हमने देखा कि भारतीय जनता पार्टी बयालीस परसेंट वोट बैंक के साथ आई है, समाजवादी पार्टी को भी वोट बैंक मिला है, पर वोट बैंक बड़ा भी है, पर कहीं ना कहीं जो बीजेपी को लाभ मिला है वो लाभ ऐसे मिला है कि बीजेपी की सैन सारे वोट वर्ग में थी, चाहे युवा वर्ग की बात करें, चाहे पिछड़ा वर्ग की बात करें। और पिछड़ा वर्ग जैसा माना जा रहा था कि दारा सिंह चौहान और स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे एक बड़े नाम अगर समाजवादी पार्टी में जाएंगे तो पिछड़ा वर्ग उनकी तरफ आएगा, पर ये सबसे बड़ी भूल थी, उसका खामियाजा भुगता भी स्वामी प्रसाद मौर्य फाजिलनगर से खुद चुनाव हार गए और हारे। और साथ ही साथ जो विश्वास था कि वो पिछड़ा वर्ग के बहुत बड़े नेता हैं, वो विश्वास भी इस चुनाव की आंधी में बह गया। जनता दिखा दिया कि जिसको मानती है नेता किसी का नहीं, जनता जिसको चाहे उसको नेता बनाती है, और जो वर्ग जिस इंसान को अपना नेता मान लेता है वही इंसान सत्ता की कुर्सी पर काबिज होता है। और इसके लिए अब समाजवादी पार्टी को नए सिरे से विचार करना होगा, सभी वर्गों को अपने पाले में करने के लिए एक रणनीति बनानी पड़ेगी।
लोग बनाने पड़ेंगे और पुराने नेताओं के सहारे अब ये नैया पार नहीं होगी। अब आपको युवा वर्ग, बड़े नाम की राजनीति छोड़कर बेहतर नाम, बेहतर लोग, युवा लोग, ऊर्जा उत्साह से भरे लोग और सही आकलन और सही जानकारी देने वाले लोग कि आपको फीडबैक भी सही मिले कि आप सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। कहा जाता ना कि निंदक सजन राखिए, जब तक आप निंदक नहीं रखेंगे तब तो आपको वास्तविक स्थिति का पता ही नहीं चलेगा। तो परिवर्तन यहाँ पर समूल होना चाहिए, संगठन में भी, व्यवस्थाओं में भी, रणनीति में भी, आधार में भी, और सबसे बड़ी बात है सोच में भी, कि अगर आप चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जनता आपको दोबारा सत्ता की कुर्सी पर काबिज कराए तो आपको सोच बदलनी पड़ेगी, व्यवस्थाएं बनानी पड़ेगी और समाज के हर वर्ग को अपने पाले का करने का सोचना पड़ेगा। और हम बात करते हैं अब एक सम्मिलित रूप से विपक्ष की। विपक्ष में जो छोटे-छोटे दल हैं, चाहे हम सुभाषपा की बात करें, चाहे महान दल की बात करें, चाहे निषाद पार्टी की बात करें, जो जो भी छोटे-छोटे दल हैं, इन्होंने अपने हिसाब से ठीक प्रदर्शन किया। हालांकि उतनी प्रदर्शन नहीं कर पाए, पर अगर हम प्रदर्शन की बात करें तो प्रदर्शन खराब नहीं रहा। भाई जो वोट बैंक इनका आधार था, वो वोट बैंक ने इनको वोट दिया और ये ठीक ठाक सीटें लेके आए। गठबंधन में रहे, पर इनकी सीटों की संख्या ठीक रही, मैं कम नहीं आंकूंगा, क्योंकि इनका जो वोट बैंक था ये अपने वोट बैंक के हिसाब से चले। बड़ी पार्टियां भले ही बड़े वर्गों को लुभा नहीं पाई, अपने पाले में नहीं कर पाई, चाहे हम कांग्रेस की बात करें, चाहे हम समाजवादी पार्टी की बात करें, चाहे रालोद की बात करें, पर जो और छोटे दल हैं वो सारे दल लाभ में रहे, उन्होंने अपनी पहचान बनाई। हम्म, उन्होंने अपनी पहचान बनाई और इस पहचान से उन्होंने दिखाया कि उत्तर प्रदेश में हम अगर मेहनत करेंगे, हमारा एक परंपरागत वोट बैंक है, उसके आधार पर हम सत्ता में पहुंच सकते हैं। हालांकि वो सपना पूरा नहीं हो पाया, पर यहाँ पर एक चीज़ स्पष्ट है कि छोटे दलों ने अपनी जो भूमिका है वो बिल्कुल निभाई है। रालोद की बात करें, चाहे हम निषाद पार्टी की बात करें, चाहे सुभाषपा की बात करें, चाहे महान दल की बात करें, तमाम पार्टियां रही, उन्होंने मेहनत की। अपना दल की बात करें, उन्होंने अपनी बिल्कुल भूमिका दिखाई और दिखाया कि हमने जो भी लोग उतारे हैं उनमें से अधिकांश लोग जीते हैं। तो यहाँ पर जो छोटे दल हैं उनकी भूमिका बहुत अच्छी रही, उन्होंने मेहनत की और जो उनका परंपरागत वोट बैंक था वो उनको वोट मिला भी और उनकी लोग जीत कर भी आए विधानसभा में। पर यहाँ पर जो सबसे बड़ी जो परिवर्तन करना है, मेहनत करनी है, अनुमान लगाना, रणनीति बनानी है, वो बड़े दलों की है। और बड़े दलों में मैंने आपको बताया कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी, और एक पार्ट एक पार्टी के बात हम जरूर कर लेंगे, क्योंकि वो पार्टी बात इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बहुत बड़ी पार्टी नहीं है, पर जिस तरह से दिल्ली में सरकार चला रही है और पंजाब में संतानवे सीटें लेकर दोबारा भगवंत मान को वहाँ का मुख्यमंत्री बना के सरकार की शुरुआत की है और कई बड़े फैसले किए हैं, तो आम आदमी पार्टी को दरकिनार नहीं कर सकते। आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जिसने जिला पंचायत चुनाव में भी और जो नगर निगम चुनाव थे उसमें भी अपनी भूमिका दिखाई थी, और जो पार्टी लगातार अन्य प्रदेशों में भी जा रही है, वहाँ मेहनत कर रही है और अपने संगठनात्मक ढांचे को मजबूत कर रही है, जिसका एक सबसे बड़ा उदाहरण पंजाब है, जहाँ पंजाब में माना जाता है कांग्रेस पार्टी दोबारा सरकार में आएगी, वहाँ पर एक बड़ा परिवर्तन करते हुए आम आदमी पार्टी ने संतानवे सीटें एक इतिहास बनाते हुए वहाँ पर सरकार बना ली। तो आम आदमी पार्टी को हम पीछे नहीं करेंगे, पर कहीं ना कहीं एक बात आम आदमी पार्टी के लिए जरूर कहेंगे कि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा प्रदेश है और वहाँ पर संगठन की जिम्मेदारी केवल एक व्यक्ति पर निभा पाना बहुत बड़ी बात नहीं है। आपको यहाँ भी नेटवर्क बनाना पड़ेगा, यहाँ पर भी आपको लोग बनाने पड़ेंगे। केवल संजय सिंह के सहारे यहाँ पर नैया आपकी पार नहीं होगी। संजय सिंह जो उत्तर प्रदेश के चुनाव प्रभारी थे और राज्यसभा सांसद है आम आदमी पार्टी से, वो लगातार उत्तर प्रदेश की बात करते हैं और लगातार अकेले आम आदमी पार्टी की तरफ से यूपी के योगी सरकार पर हमलावर रहे हैं। पिछले चुनाव से पहले सत्रह में जब सरकार आई थी लगातार वो सरकार पर हमला और अलग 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 माध्यम से अलग अलग व्यवस्थाओं से वो बेहतर कर रहे थे और, और साथ ही साथ ये भी स्पष्ट कर रहे थे कि हम एक बेहतर विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और वो और भूमिका निभा भी रहे थे। क्योंकि मैं इस बात में आपको स्पष्ट बता देना चाहूँगा कि अगर भूमिका निभाने की बात करें तो आम आदमी पार्टी लगातार प्रदर्शन भी कर रही थी, हालांकि सीटें नहीं मिली हैं, पूरी 403 सीटों पर लड़े हैं और बीच, बीच में ये भी बात चल रही थी कि समाजवादी पार्टी गठबंधन करेंगे, अखिलेश यादव से संजय सिंह की मुलाकात भी हुई थी, पर परिणाम कुछ नहीं हुए, सीटें शायद अपेक्षित सीटें नहीं मिल पा रही थी, इसलिए उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया था। पर उसके बाद फिर उन्होंने बड़ा फैसला लिया, 403 सीटों पर चुनाव लड़े। और अगर मैं पर, आंदोलन की बात करूं, प्रदर्शन की बात करूं, तो आम आदमी पार्टी ने पिछले छः महीने से लेकर एक साल में बहुत प्रदर्शन किए, लगातार लाठी भी खाई, जेल भी गए, बड़े बड़ी बातें भी की, मुकदमे भी संजय सिंह के ऊपर तमाम हुए और निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी इस पूरे चुनाव में हाईलाइटेड रही है, यानी अपनी उपस्थिति दर्ज करा गई है। जीती भले ही नहीं, पर कहीं ना कहीं जनता का नोटिस कराया और साथ साथ एक प्लस पॉइंट उनके लिए जरूर है कि जहां जहां आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा है, जहां जहां उनके प्रत्याशी उतरे हैं, जहां जहां उनके प्रत्याशी को हार मिली है, पर अगर हजार वोट ही मिले हैं, दो हजार वोट ही मिले हैं, आठ हजार वोट ही मिले हैं, पाँच हजार वोट ही मिले हैं, आठ सौ आठ सौ वोट भी मिले हैं, तो ये बात स्पष्ट होती है कि उस जनपद में, उस जिले में आम आदमी पार्टी के इतने प्रशंसक तो हैं। तो डूबते को तिनके का सहारा, जो प्रशंसक हो रहा है, अगर हजार लोगों ने वोट दिया है, पाँच हजार लोगों ने वोट दिया है, तो पाँच हजार से पचास हजार उन्हें समय नहीं लगता है। और यही परिवर्तन आम आदमी पार्टी के लिए काम आएगा, क्योंकि वो लगातार मेहनत कर रहे हैं और शायद दो हज़ार सत्ताईस चुनाव में एक बड़ी टक्कर यहाँ पर सत्ता पक्ष को देते भी नजर आ सकते हैं, अगर उन्होंने लीडरशिप कायम की और कई बड़े नाम जोड़े और साथ ही साथ मेहनत की संगठन को लेके। तो यहाँ पर हमने चर्चा की आज मुद्दे पे कि बदलाव की जरूरत है और सारी पार्टियों को जो भी विपक्ष में शामिल है, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे छोटे दल हो, सबको भूमिका निभानी है और साथ ही साथ परिवर्तन भी करने हैं। अगर आप चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में आपकी दोबारा वापसी हो, अगर आप चाहते हैं दोबारा सरकार बने, अगर आप चाहते हैं कि दोबारा हम सत्ता की कुर्सी तक पहुंचे, तो आपको परिवर्तन करना होगा, चाहे नेतृत्व में हो, चाहे आधार में हो, चाहे सोच में हो, चाहे व्यक्ति विशेष में हो और चाहे निर्णय में हो। परिवर्तन ही आपको आगे बढ़ाएंगे और परिवर्तन ही बदलाव के संकेत देते हैं और परिवर्तन से ही नए-नए परिणाम सामने आते हैं। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।